सामान्य तौर पर लोकसभा चुनाव राष्ट्रीय मुद्दों पर लड़े जाते हैं, लेकिन अब की बार पंजाब में हमने देखा कि दो स्थानीय मुद्दे इन चुनावों पर हावी रहे। ये मुद्दे थे बेरोजगारी और ड्रग्स की समस्या। आपको जैसा मालूम है कि पंजाब की ड्रग्स की समस्या जस की तस है। यहाँ पर नशे का कारोबार नेताओं के वायदों के बावजूद भी फलता फूलता आ रहा है। वैसे कार्रवाई के तौर पर अगर बात करें तो आम आदमी पार्टी के शासन के दौरान अब तक बीस हजार के करीब नशा तस्कर पकड़े जा चुके हैं और उनमें से 500 बड़े नशा तस्कर थे जिनको बड़ी मछलियां कहा जा रहा है। वहीं अगर नशे से जुड़े कारोबार के प्रभाव की अगर बात करें, उसके इम्पैक्ट की बात करें, तो पंजाब में 300 से ज़्यादा मौतें नशे की ओवरडोज से हो चुकी हैं, जिसका मतलब ये कि पंजाब में नेताओं के वायदों के बावजूद भी ये काला कारोबार फल फूल रहा है। आपको पिछली सरकार के वायदों की याद दिलाएं तो तत्कालीन मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने गुटखा साहब की कसम खाते हुए कहा था कि वो पंजाब में दो महीनों के भीतर नशे के कारोबार की कमर तोड़ देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वहीं आम आदमी पार्टी भी जब जनता के दरबार में गई, जब उन्होंने 2022 में विधानसभा चुनाव के लिए वोट मांगे तो पहला वादा यही किया गया था कि वो नशे के कारोबार को ख़त्म करेंगे, लेकिन जिस पार्टी नेता ने नशे के कारोबार और बेअदबी के कारोबार से जुड़े सबूत सरकार को दिए, सरकार ने उसी को लपेटे में ले लिया और नशे का कारोबार जस का तस चलता रहा। हालांकि सरकार ये दावा करती है कि कार्रवाई की गई है, हजारों की संख्या में नशे का कारोबार करने वाले लोगों को सलाखों के पीछे पहुंचाया गया है, लेकिन आप गांवों का दौरा करें तो आपको मालूम होगा कि स्थानीय लोग नशे के कारोबार से बुरी तरह से आजिज आ चुके हैं। बात खडूर साहिब की करते हैं। इस लोकसभा हलके से जो सबसे बड़ा मुद्दा उभर कर सामने आया वो था नशे के कारोबार और नशे में लिप्त युवाओं का। किस तरह से माएँ और बहनें और परिवार के बाकी सदस्य नेताओं के घर पहुंचने पर इन मुद्दों को उछालती रही, इससे ये चुनाव बुरी तरह से प्रभावित हुआ और यही कारण है कि खडूर साहब से बतौर आज़ाद उम्मीदवार चुनाव लड़ रहा अमृतपाल सिंह को लोगों का खूब साथ मिला। खडूर साहब के अलावा आप तरन तारन की बात कर लीजिए, अमृतसर की बात कर लीजिए या पंजाब के किसी भी कोने में चले जाइए, आपको नशे से जुड़ा हुआ एक बड़ा मुद्दा जरूर नजर आएगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बड़ी राजनीतिक पार्टियों ने इस बड़े मुद्दे को अपना पोल प्लैंक नहीं बनाया। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस या फिर आम आदमी पार्टी के नेता इस मुद्दे पर बहुत कम बोलते नजर आए। हालांकि जब उनसे सवाल पूछे गए कि क्या पंजाब में नशाखोरी आज भी एक बड़ी समस्या है, तो उन्होंने ये ज़रूर माना कि नशाखोरी एक बड़ी समस्या है, लेकिन आम आदमी पार्टी के नेताओं ने दावा किया कि काफ़ी हद तक इस समस्या को सुलझा लिया गया है। लेकिन हकीकत कुछ और ही बयान करती है। पंजाब के ग्रामीण अंचलों में आज भी नशे से लोग मर रहे हैं। नशे का कारोबार सरकार के नाक तले फल फूल रहा है। और आपको बता दें कि पंजाब के राज्यपाल ने भी इस मुद्दे को बुरी तरह से उछाला था और सरकार के अधिकारियों पर और सरकार पर आरोप लगाया था कि सरकार इस बड़े इशू को, बड़े मुद्दे को सॉल्व करने में नाकाम रही है। और यही कारण है कि पंजाब के कई इलाकों में, खासकर जो सीमावर्ती जिले हैं, वहां पर नशे का कारोबार लगातार फल फूल रहा है। सैकड़ों की समस्या संख्या में ड्रोन्स पंजाब आते जाते रहे, कई ड्रोन्स को मार भी गिराया गया है, लेकिन अब ड्रोन्स के जरिए नशे का कारोबार चल रहा है और सरकार अभी तक इस कारोबार पर अंकुश लगाने में नाकाम रही है। तो कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव ऐसा माना जाता था कि राष्ट्रीय मुद्दों पर लड़े जाते हैं, लेकिन पंजाब में दो स्थानीय मुद्दे, नशे का कारोबार और बेरोजगारी, इस चुनाव में हावी दिखे। वहीं नशे के अलावा जो दूसरा बड़ा मुद्दा लोगों ने चुनाव के दौरान उछाला वो था बेरोजगारी का मुद्दा। मत डालने आए बहुत सारे लोगों से हमने बातचीत की, उन्होंने कहा कि अगर सरकार पर्याप्त संख्या में लोगों को रोजगार के अवसर मुहैया करवाए तो वो विदेशों का रुख नहीं करेंगे और जब उनके पास रोजगार होगा तो शायद नशे की लत अपने आप छूट जाएगी क्योंकि वो उसमें व्यस्त रहेंगे। सो कुल मिलाकर पंजाब के लोकसभा चुनाव में ये दो स्थानीय मुद्दे हावी रहे और उन्होंने काफी हद तक लोकसभा चुनाव को प्रभावित किया। कैमरा पर्सन अमन गुप्ता के साथ मनजीत सहगल, पटियाला, आज तक।